हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम कक्षा सात हिंदी की worksheet 19 हल करेंगे। ये 1 दिसंबर 2020 की वर्कशीट है। बच्चों, आज हम वर्कशीट में Rahimdas Ji ke dohe के बारे में पढ़ेंगे। चलिए तो वर्कशीट हल करते हैं। बच्चों, आज हम Rahimdas Ji ke dohe पढ़ेंगे और उनसे मिलने वाली सीख को अपने जीवन में भी अपनाएंगे। पहला दोहा है, कही रहीम संपत्ति सगे बनत बहुत बहुरीत, विपत्ति कसौटी जे कसे तेई सांचे मीत। तो इस दोहे का प्रसंग लिखा है, प्रस्तुत दोहे में रहीम जी सच्चे मित्र की पहचान बताते हुए कहते हैं कि, अब व्याख्या में लिखा है, जब हमारे पास धन संपत्ति होती है तो सभी हमारे सगे बनते हैं, हमसे मित्रता करने की कोशिश करते हैं, पर विपत्ति रूपी कसौटी पर जो खरे उतरते हैं वो ही सच्चे मित्र होते हैं। अर्थात जो कठिन समय या कठिनाई में हमारा साथ देते हैं वो लोग ही हमारे सच्चे मित्र होते हैं। दूसरा दोहा है, जाल परे जल जात बही तजी मीनन को मोह, रहीमन मछरी नीर को तौ न छाड़ती छोह। प्रसंग, मछली का जल के प्रति प्रेम प्रदर्शित करते हुए रहीम जी कहते हैं कि पानी में जाल फेंके जाने पर पानी बह जाता है, वह मछली का मोह छोड़कर बह जाता है, पर मछली का प्रेम पानी के प्रति इतना सच्चा होता है कि वह उसके प्रति अपना प्रेम नहीं छोड़ती और मर जाती है। तो बच्चों, दूसरे दोहे में मछली और पानी का एक दूसरे के प्रति प्रेम प्रदर्शित किया गया है। चलिए अब वर्कशीट के प्रश्न उत्तर करते हैं। प्रश्न एक, मित्र शब्द के दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। तो बच्चों, मित्र के कई पर्यायवाची शब्द होते हैं, जैसे मीत, दोस्त, सखा। तो यहाँ पर हम कोई भी दो लिख सकते हैं। प्रश्न दो, सच्चे मित्र की क्या पहचान होती है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, जो कठिन समय या कठिनाई में साथ देते हैं वो लोग ही सच्चे मित्र होते हैं। प्रश्न तीन, कौन किससे सच्चा प्रेम करता है? पानी मछली से या मछली पानी से? आप ऐसा कैसे कह सकते हैं? तो इसका उत्तर लिखेंगे, मछली पानी से सच्चा प्रेम करती है, क्योंकि पानी से अलग होते ही वे तड़प तड़प कर मर जाती हैं। प्रश्न चार, पानी शब्द के तीन पर्यायवाची शब्द लिखिए। तो यहाँ हम लिखेंगे जल, नीर, अंबु, पय, तोय। तो बच्चों, आप इनमें से कोई भी तीन पर्यायवाची शब्द लिख सकते हैं। प्रश्न पाँच, क्या आपने किसी से सच्ची मित्रता निभाई है?
कैसे, विस्तार से लिखिए। तो बच्चों, यहाँ पर आप कोई भी ऐसी घटना लिख सकते हैं जिसमें आपने सच्ची मित्रता निभाई हो। आपकी सुविधा के लिए मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ। हाँ, एक बार परीक्षा में मेरे मित्र के कम अंक आए क्योंकि उसके पास पढ़ने के लिए पुस्तकें नहीं थी। उसके बाद मैंने उसकी पढ़ने लिखने में खूब मदद की और उसको अपनी पुस्तकें भी दिखाई। जब अगली बार परीक्षा हुई तो उसके अंक भी मेरे बराबर आए। तो इस प्रकार मैंने अपने मित्र के साथ सच्ची मित्रता निभाई। वर्कशीट के अंत में कोविड के संदर्भ में उचित व्यवहार संबंधी सीएबी संदेश, नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन और पानी से धोएं। तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.